हाय, मैं हूं तुषाबा और आप देख रहे हैं फंडू कंटेंट। बिग बॉस 12 का इस बार का कप्तानी का टास्क काफी धमाका लाया है घर में। इस बार के कप्तानी के टास्क के लिए घर में दिवाली गेस्ट भी आए थे, जो थे विकास गुप्ता, शिल्पा शिंदे, सना खान, सपना चौधरी और शेफ जोरावर कालरा। घर में कप्तानी के टास्क के दौरान हमने Sreesanth और करणवीर के बीच में काफी लड़ाइयाँ देखी। दोनों ही काफी एक दूसरे के खिलाफ आक्रोश में आ गए थे। पर जब कप्तानी के दावेदार के लिए Sreesanth को खड़ा किया गया था, उस दौरान Sreesanth और करणवीर के बीच में सब सुलझ गया था और आखिर में Sreesanth बन गए बिग बॉस 12 के इस हफ्ते के कप्तान, वो भी 11 वोटों से। कप्तानी के टास्क के अंत में Sreesanth और करणवीर ने गले मिलकर अपने बीच का सारा झगड़ा सुलझा दिया था और हमें देखने मिला Sreesanth जैसे ही कप्तान बन गए और कप्तानी के पहले ही दिन जब उनको चुनना पड़ा काल कोठरी सजा के लिए तीन लोग, Sreesanth ने करणवीर का नाम सामने लिया। अब आप इसे Sreesanth का मास्टर गेम प्लान भी कह सकते हैं। हमें इससे इतना तो समझ में आ रहा है कि Sreesanth ही अकेले हैं जो पूरे घर में गेम खेल रहे हैं और सारी चीजें उनके दिमाग के हिसाब से चल रही हैं। और इसी के साथ जो तीन लोग काल कोठरी की सजा के लिए चुने गए हैं वो है करणवीर बोहरा, मेघा धाड़े और रोहित सुचंती। हम उम्मीद करते हैं Sreesanth का ये खेल उन्हें बहुत आगे तक लेके जाए और शायद बिग बॉस 12 का विनर भी बना दे। बिग बॉस 12 की ऐसी ही मजेदार, मस्ती भरी और चौंका देने वाली अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करिए फंडू कंटेंट को। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिए, कमेंट करिए और शेयर कीजिए।